Six class, good morning. तो आज हम पहले पढ़ेंगे नंबर लाइन पे जो है फ्रैक्शंस कैसे शो करते हैं, ठीक है बच्चे। जैसे कि देखें एग्जाम्पल में लिया गया है कि क्या करना है, हाफ वन बाय टू को क्या करना है आपको नंबर लाइन पे शो करना है। तो बच्चे कैसे करेंगे, पहले क्या करना है, वन बाय टू किसके किसके बीच में आएगा, जीरो और वन के बीच में, तो जीरो और वन ले लिया, ठीक है। अब वन बाय टू क्या होता है, वन का हाफ होता है, ठीक है, और टू है, इसका मतलब आपको इसको दो इक्वल पार्ट्स में क्या करना है, डिवाइड करना है, ठीक है। एक पॉइंट ले लिया जीरो बीच में, तो वो क्या होगा आपका हाफ। जितना आपको डिनोमिनेटर में दिया होगा ना, आपको नंबर लाइन को उतने ही इक्वल पार्ट्स में क्या करना होता है, डिवाइड करना होता है। जैसे देखिए यहाँ पे है वन बाय थ्री, तो कितने पार्ट्स में, थ्री इक्वल पार्ट्स में, तीन पॉइंट्स, वन टू और ये थ्री, ठीक है। लेकिन होने क्या चाहिए आपके, इक्वल पार्ट्स होने चाहिए, ठीक है बच्चे। जैसे यहाँ पे भी क्या है, टू बाय थ्री है, ठीक है, टू बाय थ्री शो करना है, थ्री पार्ट्स लेने हैं, तो ये आ गया वन टू और थ्री, ठीक है। तो ये फर्स्ट वाला क्या होगा, one by three, two by three और थ्री बाय थ्री मतलब वन, ठीक है बच्चे। तो आए क्वेश्चन पे देखते हैं कैसे करना है। क्वेश्चन आ गया, draw number lines and locate the points on the number line, ठीक है। तो फर्स्ट पार्ट है वन बाय टू, फिर one by four, three by four, four by four. अब सिर्फ क्या है, टू वाला जो है वो डिफरेंट है, तो हम क्या वन बाय टू को टू बाय फोर लिख सकते हैं, क्यों, क्योंकि जब हम काटेंगे तो आंसर आपका वन बाय टू ही आएगा। Here one by two can also be written as two by four. तो देखिए क्या आ गया, two by four, one by four, three by four, four by four. अब आपको पता होना चाहिए कि आपको नंबर लाइन को डिवाइड कितने पार्ट्स में करना है। देखें डिनोमिनेटर क्या है, फोर है, इसका मतलब फोर इक्वल पार्ट्स में क्या करेंगे हम, डिवाइड करेंगे, फोर पॉइंट्स लेंगे, ठीक है। ये आ गया जीरो, ये आ गया वन टू थ्री और फोर। तो फर्स्ट पॉइंट क्या आ जाएगा, one by four, two by four, three by four, four by four. Four by four क्या होता है, वन, ठीक है। <coughs> नेक्स्ट पार्ट भी देखें, one by eight, two by eight, three by eight, seven by eight. तो कितने एट पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, ये कर दिया हमने एट पार्ट्स में डिवाइड। तो फर्स्ट पॉइंट आएगा one by eight, two by eight, three by eight, four by eight, five by eight, six by eight, seven by eight और eight by eight. Eight by eight जो है वो वन के ऊपर आएगा, ठीक है, क्योंकि जब हम एट अपॉन एट करेंगे वो कट के वन आता है। वैसे ही नेक्स्ट है अब एक चीज देखो, यहाँ पे है two by five, three by five, eight by five. Eight by five है, इसका मतलब फाइव बाय फाइव से ज्यादा है, तो आपको पॉइंट्स आगे तक लेने हैं, लेकिन डिवाइड क्या करना है, फाइव इक्वल पार्ट्स में ही डिवाइड करना है। तो ये आ गया जीरो, वन और टू, और बीच में कितने कितने पॉइंट्स आएंगे, five five points, five equal parts में डिवाइड करना है। ये देखो one two three four five, one two three four five, ठीक है। तो ये आएगा फर्स्ट वाला one by five, two by five, three by five, four by five, five by five. Five by five मतलब one, six by five, seven by five, eight by five, nine by five और टेन बाय फाइव मतलब टू, ठीक है बच्चे। फिर है आपका next question, express the following as mixed fraction. अब आपको जो ये दिए गए हैं फ्रैक्शंस, आपको इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में लिखना है। ट्वेंटी बाय थ्री, तो मिक्स्ड फ्रैक्शन का फॉर्मूला आपने किया था, mixed fraction is equal to quotient remainder upon divisor. ये देखें फर्स्ट में मैंने पूरा एक्सप्लेन किया है। थ्री अंदर क्या आ गया ट्वेंटी, ठीक है, किया डिवाइड, थ्री सिक्स एटीन, रिमाइंडर बच गया टू, ठीक है। तो इसको कैसे लिखेंगे, क्वोशंट, क्वोशंट क्या है सिक्स, फिर रिमाइंडर, रिमाइंडर है टू और क्या है डिवाइजर, डिवाइजर है थ्री, तो कैसे लिखेंगे सिक्स टू बाय थ्री। अब देखें कैसे करेंगे, सिक्स थ्री जा eighteen plus two twenty, twenty by three, ठीक है, समझ आ गया। तो क्या आएगा, that is six होगा whole number and two by three, ठीक है, more that is six two by three. वैसे ही नेक्स्ट है इलेवन बाय फाइव, तो क्या आएगा फाइव टू जा टेन प्लस वन इलेवन, ये बन गई इसकी mix fraction, two whole and one by five more, that is two one by five. वैसे ही नेक्स्ट वाले हैं, ठीक है, ये हो गया आपके सारे। उसके बाद बच्चे क्या है, थर्ड क्वेश्चन है express the following as improper fractions. अब आपको जो है इम्प्रॉपर फ्रैक्शंस में बनाना है, ठीक है बच्चे। तो इम्प्रॉपर फ्रैक्शन वाला कैसे करेंगे, पहले इम्प्रॉपर फ्रैक्शन का फॉर्मूला क्या है, whole number into denominator plus numerator upon denominator. तो देखें जैसे फर्स्ट है आपका क्या है, देखें फर्स्ट पार्ट है आपका सेवन थ्री बाय फोर। तो कैसे करेंगे इसको हम, seven multiplied by four plus three upon four, ठीक है। तो सेवन थ्री, सेवन फोर जा twenty eight plus three upon four, तो क्या आ जाएगा Twenty eight plus three thirty one upon four. ठीक है, ये रहा इसका आंसर। वैसे ही सेकंड पार्ट है तो क्या आएगा इसका? सेवन फाइव जा thirty five, thirty five plus six forty one, forty one upon seven. ठीक है, सी पार्ट है तो क्या आएगा? सिक्स टू जा ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस फाइव कितने होते हैं? सेवनटीन, सेवनटीन बाय सिक्स। ये आप जो है खुद अपनी नोटबुक पे करोगे। ठीक है क्लास, थैंक यू।